अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी में नौकरी कर रहे हैं और आपको किसी दूसरी कंपनी से जॉब ऑफर आता है तो उसे छोड़ने से पहले आपको अपनी मौजूदा कंपनी में करना होता है नोटिस पीरियड सर्व। अलग-अलग कंपनियों में इसकी जो ड्यूरेशन है वो अलग-अलग कंपनियों के हिसाब से होती है। कहीं पर 15, कहीं पर 30, तो कहीं पर 3 महीने का नोटिस पीरियड सर्व करना पड़ता है। लेकिन क्या आप बिना नोटिस पीरियड सर्व करे अपनी मौजूदा कंपनी को छोड़ सकते हैं? क्या आपको आपकी मौजूदा कंपनी बिना नोटिस पीरियड सर्व किए रिलीव कर सकती है? और नोटिस पीरियड सर्व नहीं करने के बाद क्या जो दूसरी कंपनी जिससे आपको ऑफर आया हुआ है वो आपको ज्वाइन करा सकती है? क्या आप वहां पर नौकरी कर सकते हैं? इन तमाम अहम सवालों के जवाब आज हम आपको देने जा रहे हैं, तो बेहद ध्यान से देखिएगा हमारी ये रिपोर्ट, जिसमें आपको पता चलेगा कि नोटिस पीरियड के क्या है नियम।
जब आप कोई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो आपके डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होता है। इस दौरान आपसे एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कराया जाता है, जिसमें कंपनी के साथ काम करने की शर्तों की जानकारी होती है। उस दस्तावेज में स्पष्ट लिखा होता है कि कंपनी छोड़ने पर आपको कितने दिन का नोटिस पीरियड सर्व करना होगा। उसमें आपके नोटिस पीरियड न सर्व करने की स्थिति में किन नियमों का ध्यान रखना होगा, इसकी भी जानकारी दी गई होती है। अब ये जानना भी आवश्यक है कि बिना नोटिस पीरियड सर्व किए क्या छोड़ सकते हैं कंपनी। नोटिस पीरियड के लिए सरकार की तरफ से कोई नियम नहीं बनाए गए हैं कि नौकरी छोड़ने पर इतने दिन का नोटिस पीरियड अनिवार्य रूप से सर्व करना होगा। सभी कंपनियां अपने हिसाब से नोटिस पीरियड तय करती हैं। अस्थायी कर्मचारियों के लिए इसकी अवधि 15 दिन से एक महीने तक होती है। पेरोल पर एम्प्लॉय के लिए एक महीने से लेकर तीन महीने तक नोटिस पीरियड सर्व करना होता है। अगर आपकी कंपनी चाहे तो आपको नोटिस पीरियड खरीदने को भी कह सकती है। इसके लिए आपको उतने दिन की सैलरी देनी पड़ सकती है जितने दिन का नोटिस पीरियड आप खरीदना चाहते हैं। इसके लिए आपको कंपनी के एचआर टीम से बात करना पड़ता है, जो आपको आगे के प्रोसेस के बारे में गाइड करते हैं। अब यह भी जान लेते हैं कि नोटिस पीरियड सर्व करने से कंपनी का क्या फायदा होता है। आमतौर पर कंपनियां नोटिस पीरियड का निर्धारण इसलिए करती है कि जब आप कंपनी छोड़कर जाते हैं तब आपके नोटिस पीरियड के दौरान कंपनी को आपकी जगह पर नए एम्प्लॉय हायर करने का मौका मिल जाता है। इससे कंपनी के बाकी एम्प्लॉयज पर वर्क प्रेशर नहीं आ पाता।
तो ऐसे ही खबरें और तमाम Updates के लिए आप बने रहिए IndiaTV के यूट्यूब पेज पर। आगे तमाम खबरें और Updates के लिए आप IndiaTV के यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और हमारे पेज को फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें।